हाई दोस्तो मैं हूँ प्रेशन जी तो आप देख रहे हैं इज़ी एक्सेल चैनल दोस्तो आज हम लोग जानेंगे रिवर्स वी लुक अप के बारे में तो वीडियो बहुत इंटेस्टिंग होने वाला है वीडियो की अंतर चूड़े रहेगा यहां दोस्तो अगर आप लेट रान नहीं कर सकता है ठीक है लेकिन हम लोग आज इस वीडियो में ईही सीखेंगे कि कैसी वी लुक आपको यूज किया जाता है लेट साइट की डेटा उठाने के लिए या पर कहले आज हम लोग रिवर्स वी लुक अप सीखेंगे तो चलिए सूरू करते हैं सबसे प लाते हैं is equal to VLOOKUP लगा दिया उसके बाद product code को हम लोग क्या करेंगे as a lookup value ले लेंगे उसके बाद range select करेंगे कि इसको fix कर देंगे उसको बाद comma लगा के column index number तो column index number कितना हो गए एक दो तीन ठीक है क्योंकि हम लोग price उठा रहा है तो price हम लोग की range में तीन नमर column में है तो हम लोग यहां पर तीन डालेंगे इसको बाद कॉमा लगा थे 0 for exact match ठीक है अभी इसको इंटर दबा देंगे तो देखे हम लोग को price मिल गया तो दूस्तों यह तो था normal VLOOKUP ठीक है तो यह तो बहुत आसान था ठीक है लेकिन अगर मान लीजे अभी हम लो पोड़क कोड की मतलब lookup value की left side में हम लोग के data है जहां से हम लोग को data उठाना है मतलब product code की left side में पोड़क निमे तो अभी यहां पर product code की अनुसार आप product name कैसे लाओगे VLOOKUP लगा के तो यह VLOOKUP लगा के नहीं आएगा यहां पर हम लोग को reverse VLOOKUP यूज करना होगा तो इसके लिए देखते हैं is equal to VLOOKUP लगाएंगे उसके बाद करके lookup value लेंगे ठीक है उसके बात पॉमा लगाएंगे और उसके बाद हम लोग यहां पर जैसे normal VLOOKUP में table आ रहे यहां पर range चूज करते हैं यहां पर वैसे normal range यहां पर table आ रहे नहीं चूज करेंगे उसके बाद या मैंने इसके बाद braces या फिर क्या लिए इसके बाद एक कॉमा देखे दो अभी second bracket या फिर बेसे को हम क्लोज करेंगे तो दोस्तों यह जो एक और दो हमने डालें यह क्या है यह जितने range लेके हम लोग काम कर रहे हैं या फिर मान लीजे function में जितना range हम लोग डाले बस उसका count यहां पर दिया हुआ है एक दो अगर तीन range डालेंगे तो एक दो तीन अगर चार डालेंगे तो एक दो तीन चार ठीक है तो चलिए अभी range select करते तो सबसे पहला range जो होगा वह होगा look of value का range मतलब यह look of value जिस range में है data में वह होगा एक number range ठीक है दोस्तों और य का value का range एक number range होना चाहिए ठीक है उसके बाद comma देंगे उसके बाद second range क्या होगा जहां से हम लोग data उठा है मतलब हम लोगों पर product name चाहिए product name कहा है इस range में तो यह हो गया हम लोग का second range इसको fix कर देंगे इसके बाद यह खतम मतलब यहां तक choose function खतम हो गया इसके बाद हम हम लोग डालेंगे range number मतलब यहां पे जो हम लोग range select किये हैं उस range में से हम लोग कौन से range में से data उठा है सेकें रेंज से non futur हुंकि हम लोग करक्मा रेवर्स ब्र्यूब का अभी basket close करेंगे और यह जो ब्रैकेट हम लोग क्लोज किये यह हो गया भी लुक अब कर ठीक है हो गया उसके बाद एंटर दवा दिया तो देखिए सुगर्चिव यहां पर आ गया तो देखते एक बार 1649 तो देखिए 1649 का सुगर्चिव मतलब यह लेफ साइड से डेटा सही सही एकडम उठा लि यह यहां इस टेबिल पर गौर कीजिए यहां पर इंटेट साइड में देखिए हैं यहां पर Ц всем без फिसका इंडेक्स निंबहर्ट्पर है इसका इंडेक्स न काम करता हैं यहां पर जो नंबर हम लग लगा हैं यह सिक्वेंस में है यह रेंज भी उसी सीक्वेंस में रहना चाहिए दो तो रेंज है वो हो गया दो नंबर ठीक है क्योंकि चूज फंक्शन में सिक्वेंस बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है अच्छा लिए और एक दूसरा तरीका देखते हैं फिलूकाप उसके बाद लूकाप वैल्यू ले लिया उसके बाद चूज फंक्शन अब लोग उल्टा लगाएंगे कि आपको हमेंसा एक दो तीन ऐसे भी लागा सकते हो आप यह पर नंबर कीसी भी तरह से डाल सकते हैं इसमें कोई रिक्त नहीं है लेकिन उसी हिसाब से आपको रेंज सिलेट करना होगा क्योंकि चूज फंक्सन मतलब यह फंक्सन कैसे काम करत देखिए यह जो लुकण लुका वैलों है यह लुका वैलों चूज फंक्सन के अंधर जा के जो फर्स्ट रेंज है या फिर एपडू चोड रेंज है उसकी अंदर जा के Dynamic ूप ली तो हम लोग स्ँरेट यहांपर भी यह फो जा करेंग पिर रा डाण Retreat Name का Range । किएध को करेंगे क्योंकि यहां पिर देखेंटंकर दो नमबर पहले है तो हम लोग को आया पर धो रेंज हो जाएगी ठीक है अभी इसको fix कर देता है उसके बाद जो रेंज करेंगे उन खAL करेंगे का वह जाएगा एक नमबर क्योंकि यहाँ पे दो पहले था तो यहाँ पे पहला वाला रेंज हो गया दो नमबर और बाद वाला रेंज हो गया एक नमबर ठीक है उसके बाद यह हो गया यहाँ पे close तो देखिए यह भी सही तरीके से काम किया देख लेते हैं एक बार 2085 तो देखे 2085 मंच यहां पर मंच आ गया ठीक है दोस्तों अच्छा अभी गल्टी कहा होता है देखिए कोई कोई क्या करता है ऐसे एक तू सिलेक्ट कर लेते हैं एक कि बाद दो इस पर क्या होता है एरोर जाता है दीखिए यहाँ पर ए नहीं आ गया क्योंकि जैसे मैंने कहा यह लूकर वैलू को सबसे पहले क्या करता है एक नमबर रेंज पर ढूंडता है तो अभी यहाँ पर जो सिक्वेंस से उस हिसाब से यह प्रोड़क्ट कोड इस रेंज में ढूंड रहा है तो यहाँ पर प्रोड़क्ट कोड है ही नहीं तो इसको मिलेगा कैसे ठीक है तो क्या करता है यह सबसे एक सबसे पहले एक नमबर रेंज में जाके लूकर वैलू को ढूंडता है उसके बाद आप जिस टेबिल नमबर आप यहाँ पर देंगे उस रेंज में जाके या फिर रेंज नमबर पर कर दिये पोड़क्ट नेम का रेंज और दो नमबर पर कर दिया लूका वैलू का रेंज या फिर पोड़क्ट कोड़ का रेंज तो यह तो गलत हो गया तो इस यहाँ पर क्या कर सकते है आप एक तो कर सकते हो इस रेंज को आप पीछे ले जा सकते हो ठीक है इस से क्या हो एक नंबर हो गया आथ है और पहला वाला रेंज है दो बात में तो बात वाला रेंज को अगर आप इसकित करना होता इसे मैं यहां पर दिखाए तो चलिए और एक पर देखाद ता आप लोग को मांन लीजे में यहां पे क्या किया एक मिनिट यहां पर दो कर दिया क्या करना होगा अभी हम लुग को सेकंपने क्या क्या है यहां पर हम लोग देखिए बॉदक नेम का जो रेंज है उसको आगे ला दिया पहले रॉड़اشनी यह थे चाह ही नंक हए एक हो गया क्योंकि यहां पर बाद में है ठीक है तो ऐसे यह रिवर्स काम करता है अभी इसको आप ड्रैग कर दीजिए देखिए सारा डेटा आ जाएगा यहां पर देखिए तो दीखिए फूर्ट टू एट एट लिए लेंगे डालेंगे चूज फैस्ट उसके बाद सेकंड प्रैकेट या पर कह लिए पैरंटेशी उसके बाद ब्रेसिस डालेंगे उसके बाद एक दो तीन क्यूंकि हम लोग यहां पर तीन रेंज लेके काम करेंगे ठीक है गॉमा डालेंगे उसके बाद क्या सबसे पहले पर हम लोगों और एक नमबर गया नमबर का रेंज है यह में मैं2 है हम से याद रखना क्या है तो हम markings लुका फालु का रेंज यहां पर lриз कर दिया इसकोड़ ओसे बाद माधे नवर अब को देखें बाद यहां पर दो नाचाहिए तो आप यहां पर पहां को भी दो नामबर रहान्श पर कंयों है थिकात तो कोई दिक्कत करूपी ठीक है जो के रैंच है वह हम लोग तो नन बर रहेंज के लिए इसके फिक्स कर दिया इसके बाद रोडियर चुन का रींश दे बडियर अभी है का इसको आलेगे और देखे जोन हमारे यहां पर चूस फंक्शन में कितने नंबर रेंज में था यहां पर ऐसे पर-प्रेल कलर का जो रेंज है यह कहां पर यह का है और यह कां पर यहां पर फंड पर है तो दो नंबर रेंज से हम लोग को डेटा चाहिए तो हम लोग यहां पर दो लिख देंगे उसके बाद क्मा डालेंगे उसके बाद जीरो ब्रकेट क्लोस एंटर दबाएंगे तो दिखिए यह आगया साउट तो दिखते हैं सोगर्चू बिल्कुल जी सुहर्चू साउथ में औहीं है अभी चलिए इसको उल्टा करकर के डालते हैं विलुक अभी यह हो गया लुक अडू हम लोगका है चूज फर्स बैकेट सेकंड बैकेट अभी जूंद धालेंगे के बाद जो रेंज होगा यहां पर जो पहला रेंज होगा वह क तो हम लोग का तीन नंबर अगा कौन सा था यह था ठीक है सको चलेट कर देगे कॉमा डालेंगे जोन का रिंच से स्लेट कर लिए कॉमा डालेंगे अभी एक नंबर रेंच कौन सा होगा लुकल कर रेंच क्योंकि यह mandatory है ठीक है इसको fix कर दिया अब यह खत्म होगी चूस पंक्शन यहां पर bracket close कॉमा डालेंगे कॉमा डालके हम लोग को कितने नंबर रेंज से डेटा चाहिए हम लोग को दो नंबर रेंज है ठीक है तो देखिए यहां पर भी जोन जो है क्या करेंगे यहां पर पे टेल का यह रेंज स्कार डीजे इस फंक्शन में फंक्रमनिजिये मुझा पर यहां पर परचस्चंड में का रेंज कौन चाहिए यह लाल वाल यह तो मतलब पहला बहरेंज है क्ट्रेंज में पहला है है तीन है ठीक है तो हम यहाँ पर टीन डाल देंगे ठीक है क्योंकि यह तीन जो है इंडिकेट कर रहा है इस रेंज को यह दो जो है यह इंडिकेट कर रहा है इस रेंज को और यह एक इंडिकेट कर रहा है इस रेंज को तो उसी सबसे यह रेंज जो है यह तीन नंबर रेंज तहीं तो दो कर दिया तो देखिए यहां पर जो रोलो का जो आ गया अब इसको के देख लेते हैं तो देखिए यहां पर छोंट यहां पर यहां पर आ गया तो एकदम यह सही सही तरीके से हम लोग की function जो है वो काम कर गया ठीक है जोस्तों बस यही ऐसे ही काम करता है रिवर्स वी लुक आप बहुत आसान है साहिद आप लोग को थोड़ा बहुत confusion हो रहा है या फिर आप लोग तो दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए यह आसान हो जाएगा और अगर आप लोग को वी लुक आप या पर चूस फंक्शन नहीं आता है दोनों फंक्शन का वीडियो मैं अल्डेडी मेरे यूटूब चैनल पर और मेरे फेस्बूक पेज इजी एक्सेल में डाल चेक कर सकते हो ठीक है तो यह थोड़ा वाफ आसान हो जाएगा समझने में ठीक है अगर अच्छा लागा तो लाइक कीजिए दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आज के लिए इतना ही है फिर मिलेंगे एक नया फंक्शन के स तब तक के लिए बाई बाई